हार्ट की ब्लॉकेज होगी दूर, डायबिटीज होगा छूमंतर और खून बनेगा भरपूर। अगर आपने इस dabhastyle साग को, जिसे मैंने घर में बनाकर रेडी किया है, उसे अपनी डेली डाइट में शामिल करेंगे तो इसके हेल्थ बेनिफिट इतने हैं कि आपकी आधी से ज़्यादा बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी। इसमें ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स हैं जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ए है जो आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है और ये डायबिटीज़ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, शुगर लेवल को बहुत अच्छे से कंट्रोल करती है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी को अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे और इसमें कटा हुआ पालक अच्छे से धो करके इसमें डाल देंगे और साथ ही में डालेंगे methi और हरी lahsun के कटे हुए पत्ते जो मैंने साफ करके रखे थे धो के। पालक में अच्छी मात्रा में आयरन होता है जो खून की कमी को पूरा करता है और विटामिन ए होता है जो आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। methi से ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रहता है जिससे हमारी डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है। और lahsun, lahsun से बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है और गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, जिसकी वजह से हार्ट की ब्लॉकेज की प्रॉब्लम ख़त्म होती है। तो ये तीनों ही चीज़ें हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इन सभी पत्तों को दो मिनट के लिए बॉईल करेंगे, ज़्यादा बॉईल नहीं करना है हमें। इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाएगा दो मिनट में। और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चीनी। चीनी से भी इसका कलर बहुत ही निखर के आता है, तो चीनी डालना बहुत ज़रूरी है। अब ये अच्छे से दो मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पे इसे मैं छान लूँगी और यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन में आइस कोल्ड वाटर। अब इन पत्तों को छान करके हम ठंडे पानी में डाल देंगे ताकि जो इसका कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए। अब एक छन्नी लेंगे और इसे छान लेंगे, जो इसका ठंडा पानी है वो पूरा निकाल देंगे। अब एक मिक्सचर जार लेंगे और आधे पत्तों को इसमें डाल देंगे और साथ में डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक फाइन पेस्ट बना करके रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने आधे पत्ते बचा लिए हैं और हमारा फाइन पेस्ट बन करके बिल्कुल तैयार है। देखिए इसका कलर कितना प्यारा आया है। कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे, जीरा डालेंगे, जीरा लाल हो जाए तो इसके बाद इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और साथ में डाल लेंगे बारीक कटा हुआ lahsun. आठ दस कलियां मैंने lahsun की ली हैं और साथ में चार हरी मिर्च बारीक काट करके डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से फ्राई होने देंगे। प्याज हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ haralahsun की पत्तियाँ, इसे भी फ्राई कर लेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बेसन को भी अच्छे से भून लेंगे। बेसन में से अच्छी खुशबू आने लगी। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सारी चीज़ें जो अभी तक हमने डाली हैं वो सभी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इस स्टेज पे हम जो हमने प्यूरी बना के रखी थी पत्तों की, उसे डाल देंगे और जार में थोड़ा पानी डाल करके वो भी डाल देंगे। और जो पत्ते मैंने बचा करके रखे थे उसे भी इसमें डाल देंगे। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। और पानी डालने के बाद इसे ढक करके 10 मिनट के लिए पकने देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, चलिए इसे चेक कर लेते हैं। वाह, देखिए साग का कलर कितना प्यारा आया है और ये काफ़ी अच्छे तरह पक चुका है। तो इस स्टेज पे हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे एक दो मिनट के लिए ढक करके पका लेंगे। एक दो मिनट के बाद देखिए हमारा साग एकदम होटल स्टाइल, dabhastyle बन करके रेडी है। इसको सर्विंग बोल में खाली कर लेंगे और ऊपर से एक मस्त तड़का रेडी करेंगे जो इसे होटल स्टाइल, dabhastyle लुक देगा और टेस्ट भी इन्हेंस करेगा। एक तड़का पैन में ऑयल को गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें डाल देंगे हींग। हींग के बाद इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन को हमें थोड़ा लाल करना है और इसमें डाल देंगे सफ़ेद तिल और लाल मिर्च, जितनी आपको चाहिए उतनी। सभी चीज़ों को थोड़ा ब्राउन होने देंगे। और ये देखिए हमारा तड़का बिल्कुल रेडी है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस तड़के को हम डाल देंगे अपने restaurant style, dabhastyle lasooni palak जो हमने घर में बड़ी आसानी से और बहुत ही अच्छे तरीके से बना करके रेडी की है। तो इसके ऊपर हम ये तड़का डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को ऑन कर लीजिए ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल।